Hello friends, welcome to VDV Education Point. और आज हम करेंगे nominal, ordinal, interval and ratio scale. Friends, ये जो स्केल थे ये 1940 के अंदर स्टेनले स्मिथ स्टीवन के द्वारा दिए गए थे, यानी कि उन्हीं ने इसको इनको इंट्रोड्यूस किया था, ये जो मेजरमेंट स्केल है। तो ये बात याद रखनी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो उसके बाद हम बात करते हैं इनकी लेवल ऑफ मेजरमेंट की, यानी कि ये किस किस लेवल पे आते हैं। सबसे जो लोवेस्ट लेवल पे आता है वो Nominal scale है। Nominal scale के अंदर क्या होता है कि हम जितने भी एट्रीब्यूट होते हैं उनको सिर्फ नाम देते हैं। Ordinal scale आता है, उसके बाद ordinal scale के अंदर जो एट्रीब्यूट है उनको ऑर्डर के अंदर लिखा जाता है। Interval scale के अंदर जो भी एट्रीब्यूट आते हैं उनके अंदर डिस्टेंस मायने रखते हैं, यानी कि किस डिस्टेंस में भी एक दूसरे से हैं। और सबसे लास्ट में जो है वो है Ratio, और ये क्या है, सबसे हाईएस्ट लेवल या यूनिक लेवल भी माना जाता है। इसके अंदर क्या होता है कि इन सब के फीचर, यानी कि Interval के फीचर इसके अंदर होते हैं, बट ये इसके अंदर एक जीरो पॉइंट भी होता है। बाकी ये जो तीन होते हैं इसमें किसी कोई जीरो पॉइंट नहीं होता, बट इसमें जो होता है वो ओरिजिन का पॉइंट जीरो भी इसमें होता है। चलिए अब हम बात करते हैं सबसे पहले Nominal scale की। जो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो Nominal scale होता है वो क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव डाटा दोनों को लेता है, और जो ज्यादातर जो इसका डाटा जो इसके अंदर यूज किया जाता है Nominal scale के अंदर वो क्वालिटेटिव होता है। बट आगे जो भी स्केल हम पढ़ने जा रहे हैं उनके अंदर किसी के अंदर भी क्वालिटेटिव डाटा का यूज नहीं होता। तो ये याद रखना भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप नोट कर लेना कि जो Nominal scale होता है उसके अंदर क्या है, ज्यादा से ज्यादा जो क्वालिटेटिव डेटा होता है उसको मेजर किया जाता है, ठीक है। तो ये जो Nominal scale है मेजरमेंट्स के लिए डील करता है उन वेरिएबल से जो नॉन न्यूमेरिकल होते हैं। तो हमने अभी आपको बताया था कि जो क्वालिटेटिव डाटा होता है, ठीक है, तो इसका ये आपको याद रखना है, इसके अंदर वो वैल्यूज ली जाती हैं जो नॉन न्यूमेरिक होती है, ठीक है, और उनका पहले से कोई क्या है नंबर नहीं होता, यानी कोई वैल्यू नहीं होती। या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि आप उनको किसी भी ऑर्डर के अंदर पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो किसी भी ऑर्डर के अंदर पुट करना कोई मैटर नहीं रखता। आप उसको वन नंबर भी दे सकते हैं, फाइव भी दे सकते हैं, टेन भी दे सकते हैं, ठीक है। कोई भी नंबर आपने उनको दे दिया तो ये क्या है, कुछ भी मायने नहीं रखता। ये नहीं है कि जो फर्स्ट है वो सबसे ज्यादा परफॉर्म करता है, जो फिफ्थ लेवल का है वो कम परफॉर्म करता है, ठीक है, या फिर फर्स्ट वाले की वैल्यू ज्यादा है, फिफ्थ वाले की वैल्यू कम है, ये कोई मायने नहीं रखता। तो Nominal जो स्केल होता है उसके अंदर हम क्या करते हैं, जो वेरिएबल होता है उनको कैटेगरी के अंदर डिवाइड करते हैं या कैटेगरी के अंदर डिस्क्राइब करते हैं। तो इस, इसके अंदर कोई इनका नेचुरल ऑर्डर तो होता नहीं है, ना ही कोई रैंकिंग होती है। तो हम क्या करते हैं, इनको वैसे ही नॉर्मली डिस्क्राइब कर देते हैं कैटेगरी के अंदर। ये जो, अ, Nominal वेरिएबल होते हैं आप इनको कोड भी कर सकते हैं, ठीक है, जो आप नंबर चाहते हैं वो आप इनको दे सकते हैं। ये इसका फीचर है Nominal scale का। तो देखिए Example के थ्रू देख लेते हैं Nominal scale क्या होता है। देखिए जो फुटबॉल प्लेयर होते हैं उनकी जो उन्होंने जर्सी वियर की हुई होती है उनके ऊपर नंबर लिखे हुए होते हैं, ठीक है, जैसे वन नंबर है और किसी के ऊपर फिफ्टी नंबर है, किसी के ऊपर ट्वेंटी नंबर है। तो ये देखो कि ये नहीं है कि जो वन नंबर है वो बेटर प्लेयर है, ठीक है, उन अदर्स की कंपैरिजन में जो दूसरे नंबर है ट्वेंटी है, फिफ्टी है या फिर जो भी है, ठीक है। तो इसमें ये चीजें कोई मायने नहीं रखती।
जो फर्स्ट परफॉर्म कर सकता है, फर्स्ट अगर बेटर प्लेयर है, फिफ्थ नंबर का है या फिर फिफ्टी का है या ट्वेंटी का है, वो भी क्या है, एक बेटर प्लेयर है। ये नंबर जो है उनकी परफॉर्मेंस को देखते हुए इनको नहीं दिए जाते। तो फ्रेंड्स ये जो था इसका example था। I hope आपको ये Nominal scale समझ आ गया होगा। अदर example भी हम देते हैं Nominal scale के, जैसे ब्लड टाइप है, ब्लड टाइप के अंदर A B, A B plus, B positive, B negative, तो ये सारी की सारी चीजें क्या है ब्लड टाइप के अंदर आती है। जिप कोड है, जेंडर है, रेस है, आईज का कलर है, पॉलिटिकल पार्टीज है, तो ये सारी की सारी क्या है Nominal scale के example हैं। अब हम बात करेंगे Ordinal scale की कि Ordinal scale क्या होता है। जैसा कि हमने पहले बताया था कि इसके अंदर क्या होता है, जो चीजें होती है वो ऑर्डर के अंदर होती है, ठीक है। और ऑर्डर जो है इसके अंदर क्या करता है, मैटर करता है। और वैल्यूज के अंदर कोई डिफरेंस नहीं होता, जो वैल्यूज होती हैं उनके अंदर कोई डिफरेंस नहीं होता वैल्यूज का। तो इसके अंदर क्या होता है, हम डाटा को, को इस तरह से ऑर्डर में रखते हैं, कैटेगरीज में रखते हैं, जो स्टैटिकल डाटा होता है कि जो वेरिएबल होते हैं वो नेचुरल ऑर्डर रखें अपना, उनकी जो कैटेगरी होती है और उनकी जो डिस्टेंस होती है कैटेगरी के अंदर वो जानी हुई नहीं होती, यानी कि पहले से उसका कोई पता नहीं होता। और Ordinal जो डाटा होता है वो क्वांटिटेटिव डाटा, डाटा होता है। फ्रेंड्स हमने आपको पहले भी बताया था कि एक ऐसा स्केल है जिसके अंदर क्वांटिटेटिव डाटा कम यूज होता है और क्वालिटेटिव डाटा ज्यादा यूज होता है, वो है सिर्फ Nominal scale. आगे हम ये तीनों के तीनों स्केल डिस्कस करेंगे, ये सारे क्वांटिटेटिव डाटा इसके अंदर यूज होता है। तो Ordinal जो स्केल होता है वो भी क्या करता है, क्वांटिटेटिव डाटा को लेता है और इसके अंदर क्या होता है, नेचुरली ऑर्डर होता है हर एक इवेंट के अंदर, और जो डिफरेंस होता है वो अननोन होता है। अब हम इसका example लेते हैं Ordinal scale का। देखिए जो पेशेंट होते हैं, पेशेंट्स को एक स्केल दे दिया जाता है कि वो कितना पेन फील करते हैं, तो ये वन से टेन नंबर इसके अंदर दे दिया जाता है। और अगर कोई पेशेंट बताता है कि उसको इस स्कोर में से उसका नंबर सेवन है, सेवन मीन्स उसको बहुत ही ज्यादा पेन फील हो रहा है। और अगर कोई बताता है कि उसका जो स्कोर है वो वन है, यानी कि उसको कम पे, पेन फील हो रहा है, तो इस तरह से हम इनको मेजर करते हैं। क्या ऑर्डर होता है कि हम किस तरह से इनको ऑर्डर देते हैं। उसके बाद बात करते हैं interval scale की। देखिए जो interval scale होता है इसके अंदर interval मायने रखता है, ठीक है। यहाँ पे एक interval होता है और जो वैल्यूज के अंदर जो डिफरेंस होता है, देखिए पहले वाला जो स्केल था उसके अंदर जो वैल्यूज के अंदर जो डिफरेंस है वो मीनिंगफुल नहीं होता, लेकिन यहाँ पे जो दो वैल्यूज के बीच के अंदर जो डिफरेंस है वो क्या होता है, मीनिंगफुल होता है, ठीक है। और interval scale के अंदर भी क्या है, interval scale भी क्या है, क्वांटिटेटिव मेजरमेंट है, क्वांटिटेटिव मेजरमेंट स्केल है। और ये क्या करता है, जो दो वेरिएबल होते हैं उनके बीच का जो डिफरेंस होता है उसको मेजर करता है और वो जो डिफरेंस होता है वो मीनिंगफुल होता है। Example इसका लेते हैं, जो क्लासिक example है interval scale का वो सेल्सियस टेम्परेचर है, ठीक है। सेल्सियस टेम्परेचर जब हम मेजर करते हैं तो देखिए क्या होता है कि इसके अंदर हर एक जो वैल्यू होती है एक दूसरे से क्या होती है, डिफरेंस पे होती है, और वो क्या करती है, वो डिफरेंस जो होता है वो सेम होता है। देखिए अगर हम देखते हैं डिफरेंस सिक्सटी और फिफ्टी डिग्री के बीच में, तो सिक्सटी और फिफ्टी डिग्री के बीच में कितना आप मेजर कर सकते हैं डिफरेंस, ये कितना होगा, टेन डिग्री का। तो उसी प्रकार से देखिए दूसरा हम example इसी में लेते हैं कि एटी और सेवेंटी डिग्री है, उनके अंदर कितना डिफरेंस होगा, उनके अंदर भी टेन डिग्री होगा, ठीक है। तो ये क्या है, interval scale का example है। बट इसकी एक प्रॉब्लम है कि यहाँ पे ट्रू जीरो नहीं होता, यानी कि इस स्केल के ऊपर भी एक जीरो जो ओरिजिन पॉइंट है वो नहीं होता। अब हम बात करते हैं ratio scale की। देखिए फ्रेंड्स, जो ratio scale होता है उसके अंदर interval scale की सारी प्रॉपर्टीज होती हैं। क्या होती हैं? Interval scale की सारी प्रॉपर्टीज इसके अंदर होती हैं, बट इसके अंदर साथ ही जो जीरो होता है, ओरिजिन जीरो आप इसको कहते हैं, करेक्टर ऑफ ओरिजिन जिसको कहते हैं, वो इसके अंदर अवेलेबल होता है। यानी कि इसके अंदर जो वेरिएबल होते हैं वो इक्वल होते हैं जीरो पॉइंट के, यानी कि इसके अंदर जीरो पॉइंट गिवन होता है, ठीक है। और ratio scale क्या होता है, एक ऐसा मेजरमेंट स्केल होता है जिसका जो नेचर होती है वो क्वांटिटेटिव ही होती है, ठीक है। और ratio scale के अंदर क्या करता है, जो रिसर्चर होता है वो Interval का जो डिफरेंस होता है उनको कंपेयर कर सकता है, ठीक है। जितने भी डिफरेंसेस होते हैं उनके बीच में उनको क्या कर सकता है, कंपेयर कर सकता है। और इसको वैसे तो फोर्थ level of measurement माना गया, बट ये हाईएस्ट level of measurement भी है। और ये क्या करता है, अब बताया था आपको कि ये पोजेस करता है जीरो को, या जो करेक्टर ऑफ ओरिजिन होता है वो इसका जीरो होता है। और यही इसका एक क्या है, यूनिक फीचर है। Ratio scale का क्या है, एक जीरो अगर, अगर इसका करेक्टर ऑफ ओरिजिन इसके पास है तो यही इसी को क्या बनाता है, ये इसका यूनिक फीचर बन जाता है। और ratio scale के जो example है, जैसे हाइट है, मनी है, एज है, वेट है, क्योंकि हम इनको क्या कर सकते हैं, हम इनको इन वेरिएबल्स को हम मीनिंगफुली ऐड कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं Ratio के अंदर। तो इसलिए ये क्या है, ratio scale के example है। देखिए हम किसी मार्केट का example लेते हैं कि जैसे सेल्स है, प्राइस है, नंबर ऑफ कस्टमर है, मार्केट शेयर है, ठीक है। इसके तो इसके अंदर ये सारे के सारे वेरिएबल क्या है, इनको हम ऐड कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग हम इनको मल्टीप्लाई डिवाइड कर सकते हैं Ratio के अंदर। फ्रेंड्स आई होप आपको ये टॉपिक समझ आ गया होगा। Thanks for watching friends. Video को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और VDV Education Point को सब्सक्राइब जरूर करना।